हेलो फ्रेंड्स, मैं swapnil rege स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल VR ISO में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हमारा एक ऑनलाइन बुक स्टोर भी अवेलेबल है, जिसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। इस ebook स्टोर में, इस ऑनलाइन ebook स्टोर में हमने कई किताबें पब्लिश की हैं, लिखी हैं, जो कि आपके काम के लिए है, जो कि आपको सपोर्ट करने के लिए है। जैसे हमने एक किताब लिखी है फूड सेफ्टी मैनुअल को लेकर, वो यहाँ पर अवेलेबल है, जिसकी हेल्प से आप अपनी ऑर्गेनाइजेशन का फूड सेफ्टी मैनुअल बना सकते हैं। हमने एक किताब लिखी है ऑडिट को लेकर, जिसमें हमने ऑडिट के बारे में और ऑडिट कैसे किया जाता है, ऑडिट की जो टर्म टर्मिनोलॉजी यूज़ होती है उनको हिंदी में एक्सप्लेन करने की कोशिश की है, समझाया है। ऐसे ही एक हमने IATF को लेकर किताब लिखी है, जिसमें IATF को हमने समझाने की कोशिश करी है सिंपल हिंदी लैंग्वेज में। और इसके अलावा एक हमने IATF का मैनुअल भी अवेलेबल किया है आपकी सुविधा के लिए, आपके फ़ायदे के लिए अपने ebook स्टोर में। ये चारों तरह की किताबें आपको हमारे ebook स्टोर में, ऑनलाइन जो हमारा स्टोर है उसमें अवेलेबल होती है, उसमें आपको मिल जाएंगी। आप उसके लिए उस स्टोर पे जाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पर क्लिक करके आप सीधे स्टोर पे पहुँच सकते हैं और अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से जो बुक आप लेना चाहे वो परचेस कर सकते हैं। किताबों की कीमत बहुत ही कम है, दूसरे कंपेरेटिवली आप दूसरी जगह से अगर उन किताबों को देखेंगे तो आपको बहुत महंगी पड़ेंगी। हमारे यहाँ पर किताबें बहुत सस्ती है। इसी कड़ी में हमने एक नई चीज़ और अभी हमारे ebook स्टोर में डाली है, और वो है IATF में रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स के फॉर्मेट्स। या दोस्तों, IATF में जो भी डिपार्टमेंट वाइज, चाहे वो टॉप मैनेजमेंट के हो या HR department के हो, ट्रेनिंग के हो, डिस्पैच के हो, परचेस के हो, स्टोर के हो, क्वालिटी के हो या मेंटेनेंस के हो, इनके रिक्वायर्ड जो भी डॉक्यूमेंट हैं उनके फॉर्मेट्स हमने वहाँ डाले हैं, तैयार करके दिए हैं। इसमें हमने पॉलिसीज़ भी दी हैं, जो पॉलिसी रिक्वायर्ड है, जैसे विसिल ब्लोइंग पॉलिसी है, एंटी ब्राइबरी पॉलिसी और क्वालिटी पॉलिसी, इनके फॉर्मेट्स अवेलेबल हैं। और ये सारी चीज़ें आपको एक जिप फॉर्मेट में मिलेंगे, जिसमें कि सब वर्ड और excel फाइल में अवेलेबल है, जिसकी मदद से आप इन्हें अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से चेंज कर सकते हैं। आपके ऑर्गेनाइजेशन का आप नाम डाल सकते हैं, आपको बहुत आसान पड़ेगा, आपको बनाने की ज़रूरत नहीं है। आपको सिर्फ एक बार देखना है और चेक करना है कि आपके हिसाब से कितने कंफर्टेबल हैं, और आपको अपनी ऑर्गेनाइजेशन का नाम, डॉक्यूमेंटेशन का नाम वगैरह डाल के उसको आप अपडेट कर सकते हैं, अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से तैयार कर सकते हैं। इस फॉर्मेट में हमने वैसे तो क्वालिटी डिपार्टमेंट के तकरीबन सभी फॉर्मेट्स दिए हैं, लेकिन PPAP के डॉक्यूमेंट्स का कोई फॉर्मेट इसमें अवेलेबल नहीं है, क्योंकि PPAP बेसिकली कस्टमर की रिक्वायरमेंट के हिसाब से किया जाता है, इसलिए हमने PPAP के डॉक्यूमेंट का कोई फॉर्मेट वहां पर नहीं डाला है। और साथ ही साथ डिज़ाइन और डेवलपमेंट से जुड़े हुआ अगर आपका डिपार्टमेंट है आपकी कंपनी में, तो उसके फॉर्मेट्स आपको नहीं मिलेंगे। इसलिए यदि आपके ऑर्गेनाइजेशन में डिज़ाइन और डेवलपमेंट है और आप, आपको अगर ऐसा लगता है कि उसके फॉर्मेट्स भी अवेलेबल होंगे, तो इसमें वो अवेलेबल नहीं है। लेकिन हाँ, इसके अलावा बाकी सभी फॉर्मेट्स अवेलेबल है। इंटरनल ऑडिट को लेकर जितने फॉर्मेट्स चाहिए वो सभी अवेलेबल है। एमआरएम को लेकर जितने चाहिए वो सभी अवेलेबल है। और इंस्पेक्शन को लेकर जो फॉर्मेट्स बनाए जा सकते हैं वो हमने अवेलेबल कराए हैं, वो आपको सब वहाँ पर मिल जाएंगे। टॉप मैनेजमेंट का इंटरनल एक्सटर्नल इश्यूज़ को लेकर हमारे पास फॉर्मेट हमने वहाँ दिया हुआ है। आपके इंटरेस्टेड पार्टीज़ की नीड और एक्सपेक्टेशन का फॉर्मेट है, स्कोप का फॉर्मेट अवेलेबल है, कई पॉलिसीज़ वहाँ पर अवेलेबल है। आप जाकर हमारे ebook स्टोर पर क्लिक करें, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पर क्लिक करें और वहाँ पर जाकर आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इस बुक को भी परचेस कर सकते हैं। काफ़ी कम रेट में ये अवेलेबल है और आपको बहुत फ़ायदा इससे हो सकता है। तो ये वीडियो हमारा इसी चीज़ को लेकर है। आपको अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसके बारे में पता चल सके और जिन लोगों को रिक्वायरमेंट है इस तरह के डॉक्यूमेंट्स की, इस तरह की चीज़ों की, इस तरह के मैनुअल्स की, वो इनको परचेस कर सके और उनका फ़ायदा हो सके। तो आज का वीडियो यहीं तक, अगले वीडियो में आपसे दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच.